नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel engineer Gopal Patel पर। सो फ्रेंड्स, आज हम लोग NFC nuclear fuel complex जो तमिलनाडु साइड का एग्ज़ाम हुआ था आप लोगों का केमिकल प्लांट ऑपरेटर, आज उसके हम कट ऑफ के बारे में बात करेंगे, उसका कट ऑफ कितना गया और फाइनल मेरिट कितना पर बना। तो आइए बिना देर के हम लोग देखते हैं। तो देख लीजिए आप लोग, ये 10 मार्च को आया था रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट 10 मार्च 2021 को। Declaration of result post of stipendiary trainee category two chemical plant operator, post code इक्कीस नौ सौ तैंतीस, advertisement number N F C slash zero two slash two thousand nineteen. और इसी पोस्ट के लिए, इसी एडवर्टाइजमेंट के लिए आप लोग का एग्जाम होने वाला है कब? आठ जुलाई और नौ जुलाई को। आठ जुलाई को आपको कौन सा होगा? तो कैटेगरी वन फर्स्ट शिफ्ट में कैटेगरी वन का और सेकंड शिफ्ट में कैटेगरी टू का आठ जुलाई को, और नौ जुलाई को वर्क असिस्टेंट का होगा। तो देख लीजिए हम आप लोग उसमें कितना पोस्ट था तमिलनाडु साइड का। तो देखिए यहाँ पर advertisement number N F C slash two thousand nineteen, total post था छः पोस्ट तमिलनाडु साइड के लिए केमिकल प्लांट ऑपरेटर के लिए। तो देख लीजिए उसमें कितना स्टूडेंट ने फॉर्म फिलअप किया था और कितने स्टूडेंट एग्जाम देने गए थे। और मैं एक बात बता देना चाहता हूँ आप लोगों को कि कुछ दोस्त कमेंट कर रहे थे कि सर कितना फॉर्म भरा है, तो ये आपको फाइनल रिजल्ट के बाद ही पता चलेगा। ठीक है, आपको फाइनल रिजल्ट के बाद ही पता चलेगा कि कितना फॉर्म फिलअप हुआ है, वो आपको NFC की तरफ से शो कर दिया जाएगा। तो देखिए आप लोग, total number of application received ग्यारह सौ अठहत्तर केमिकल प्लांट ऑपरेटर के लिए, और अटेंड अटेंडेड स्टेज वन यानी 20 दिसंबर 2020 को एग्ज़ाम हुआ था फर्स्ट स्टेज का। देख लीजिए आप लोग, 20 दिसंबर 2020 को एग्ज़ाम हुआ था फर्स्ट स्टेज का, और इसमें मात्र एक सौ चौहत्तर स्टूडेंट एग्ज़ाम देने गए थे। और स्टेज वन कितने स्टूडेंट क्वालिफाई हुए थे? तो स्टेज वन सौ स्टूडेंट क्वालिफाई हुए थे। और फिर देख लीजिए आप लोग कितना समय मिला था आप लोगों का फर्स्ट स्टेज और सेकंड स्टेज एग्ज़ाम के बीच आप लोगों का कितना समय मिला था लगभग। तो ये देखिए 20 दिसंबर को हुआ था फर्स्ट स्टेज और सेकंड स्टेज हुआ था 5 फरवरी 2021, यानी लगभग आपका 40 से 45 दिन आपका अप्रोक्स समय मिला था। आप लोग जोड़ लीजिए, यहाँ से 20 दिसंबर था तो 10 दिन दिसंबर में हो गया, और उसके बाद पूरा जनवरी और फिर 5 तारीख, यानी लगभग 40 से 45 दिन आप लोगों का फर्स्ट स्टेज और सेकंड स्टेज के बीच समय मिला था। तो देख लीजिए आप लोग, और सेकंड स्टेज में कितने स्टूडेंट पहुँचे थे एग्जाम देने? तो सेकंड स्टेज में 97 स्टूडेंट पहुँचे थे एग्जाम देने। और देखिए सेकंड स्टेज के लिए 100 स्टूडेंट क्वालिफाई हुए थे, बट तीन स्टूडेंट यहाँ पर कम गए। तो देख सकते हैं आप लोग कितना कंपटीशन धीरे धीरे कम होता जा रहा है। पहले फॉर्म भरा ग्यारह सौ अठहत्तर लोगों ने, ग्यारह सौ अठहत्तर लोगों ने फॉर्म भरा, एग्जाम देने गए मात्र एक सौ चौहत्तर।
और फर्स्ट स्टेज क्वालिफाई हुए सौ स्टूडेंट और सेकेंड सेकेंड स्टेज का एग्ज़ाम देने पहुँचे मात्र 97 स्टूडेंट। अब देख लीजिए सेकेंड स्टेज में कितने स्टूडेंट क्वालिफाई हुए, तो सेकेंड स्टेज में मात्र 20 स्टूडेंट क्वालिफाई हुए। और फिर उसके बाद फिजिकल, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होता है, तो उसमें भी मात्र उसमें सभी स्टूडेंट पास कर गए 20 में से 20। और उसके बाद हुआ स्किल टेस्ट, तो स्किल टेस्ट में सोलह चौदह स्टूडेंट पास हुए, यानी छः स्टूडेंट छट गए। और तो चौदह स्टूडेंट में जो नंबर आया उन्हीं के हिसाब से उनका मेरिट बनेगा। ठीक है, तो हम लोग देख लेते हैं कि किस हिसाब से मेरिट बना है और कौन टॉप पर आए हैं और किस कैटेगरी के हैं, उसका हम लोग नंबर भी देखेंगे। उसका नंबर भी दिया हुआ है, मार्क्स भी दिया हुआ है, फर्स्ट स्टेज और सेकेंड स्टेज का। तो देख लेते हैं हम लोग। Based on the performance of candidate in stage two advance test as the mention in advertisement, the selection committee has drawn up following panel for appointment to the post of STIPENDIARY TRAINEE category two chemical plant operator. तो देख लीजिए ये मेरिट बना है, मेरिट लिस्ट देखिए सेलेक्टेड लिस्ट लिखा हुआ है। यूआर के लिए कितना पोस्ट था, तो यूआर के लिए टोटल पाँच, देख लीजिए यहाँ पर ऊपर यूआर के लिए कितना पोस्ट था, टोटल पोस्ट था छः, एससी के लिए वन, ईडब्ल्यूएस के लिए टू और यूआर के लिए तीन, यानी यूआर के ही अंतर्गत आ गया आपका ईडब्ल्यूएस और यूआर, तो टोटल पाँच पोस्ट। तो देख लीजिए यहाँ पर टोटल पाँच स्टूडेंट का जो सिलेक्शन हुआ है वो देख लीजिए, इनका नाम है भी पार्थिपन, एससी कैटेगरी के हैं और ये टॉप में आए हैं, यानी इनका सिलेक्शन फर्स्ट लिस्ट में आया है, यानी इनका मार्क्स सबसे ज़्यादा आया स्टेज टू में। तो देख लेते हैं हम लोग इनका मार्क्स कितना है। यहाँ पर देखिए आप लोग का सर्च का ऑप्शन आएगा, तो इस, इस पीडीएफ को मैं आपको को telegram channel पर अपलोड कर दूंगा। अगर आप लोग telegram channel से नहीं जुड़े हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ, क्या नाम है, भी पार्थिपन। यहाँ से हम लोग सर्च कर लेते हैं भी, देखिए यहाँ पर इसको साइड करते हैं, भी पार्थिपन, देखिए यही जो है टॉप किए हैं। तो देख सकते हैं आप लोग इनका कितना मार्क्स आया है। इनका मार्क्स आया है भी पार्थिपन का, जो एससी कैटेगरी के थे, फर्स्ट स्टेज में इनका मार्क्स आया है 114 मार्क्स और सेकंड स्टेज में मात्र तिरसठ। तो सोच सकते हैं आप लोग डेढ़ सौ में फर्स्ट स्टेज में इनका मार्क्स आया 114 और सेकंड स्टेज में मात्र तिरसठ। इसका मतलब है कि क्वेश्चन टफ होगा, इसलिए इतना मार्क्स कम गया है। तो इतने ही मार्क्स पर इनका रिजल्ट हो गया और इनका मेरिट भी बन गया और ये टॉप पर है, यानी इनका पहला लिस्ट में नाम है, लिस्ट में पहला स्थान पर इनका नाम है और ये टॉप कर गए हैं। तो देख सकते हैं आप लोग कितना कट ऑफ कम गया है, बट क्वेश्चन भी अगर कट ऑफ कम गया है इसका मतलब ये क्वेश्चन भी हार्ड होगा। ठीक है, तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ से आप लोग देख लीजिए। अब देखिए दूसरा स्थान पर कौन है, दूसरे स्थान पर है कृष्णमूर्ति के, तो इनका भी नाम आप लोग सर्च कर सकते हैं। और देखिए जो लास्ट पोजीशन पर आए हैं रेणुका एस, यू आर में रेणुका एस पाँचवा स्थान पर इनका सिलेक्शन हुआ है। तो इनका हम लोग देख लेते हैं कि इनका कितना मार्क्स आया था। इससे पता चल जाएगा कि देखिए जो टॉप पर किए हैं उनका तिरसठ मार्क्स आया था सेकेंड स्टेज में, तो तिर-, तिरसठ नंबर पर ये फर्स्ट स्थान पर हैं। और ये पाँचवा स्थान पर रेणुका एस, इसका मार्क्स हम लोग देख लेते हैं। रेणुका एस, रेणुका एस देखिए आगे यहाँ पर रेणुका एस, यहाँ पर देख लीजिए आप लोग रेणुका एस, इनका मार्क्स कितना है, तो इनका मार्क्स आया है मात्र देखिए उनसठ, इनका मार्क्स आया है उनसठ मार्क्स और ये लास्ट स्थान पर हैं, यानी फर्स्ट स्थान पर तिरसठ मार्क्स और लास्ट स्थान पर उनसठ मार्क्स, ये यू आर कैटेगरी के से सिलेक्शन हुआ इन लोगों का। देख लीजिए चार नंबर का डिफरेंस है और इनका सिलेक्शन हुआ है और ये पाँचवा स्थान पर, यानी पाँच सीट था और ये पाँचवा स्थान पर इनका हो गया। अब देख लेते हैं जो S T category, S C category के थे उनका एक सीट था, तो इनका देख लेते हैं इनका कितना मार्क्स आया। पेरी यामिनी आर, इनका नाम हम लोग सर्च कर लेते हैं यहाँ पर जाकर, इनका नाम सर्च कर लेते हैं हम लोग पेरी यामिनी। यहाँ से देखिए आप लोग, यहाँ से तो इनका नाम यहाँ पर, यहाँ पर सर्च कीजिएगा तो आगे आएगा। अब देखिए इनका पेरी यामिनी आर का फर्स्ट स्टेज में सेवेंटी मार्क्स और सेकेंड स्टेज में फिफ्टी मार्क्स, तो देखिए कितना कम नंबर, डेढ़ सौ में ये नंबर आया है, सत्तर मार्क्स और पचास मार्क्स, और मात्र इतना नंबर पर ही सिलेक्शन हो गया है। इसका मतलब है कि क्वेश्चन थोड़ा टफ होगा, तो आप लोग तैयारी जम कर कीजिए और जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ और तो आप लोग करिए ही, और साथ में आप लोग एक्स्ट्रा भी पढ़िए। जैसे लूसेंट हो गया, लूसेंट जो साइंस का बुक है उसमें आपको साइंस के ट्वेंटी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और अगर आप लूसेंट पढ़ लेते हैं तो उससे अच्छा खासा आप लोगों को नॉलेज होगा। और मैथ के लिए मैं आप लोगों को करा ही रहा हूँ, और आप लोग जो मैथ का बुक है आपके पास वो आप लोग करते रहिए, ठीक है। तो आगे हम लोग देखते हैं इनका जो, और ये देखिए चौदह यहाँ पर देखिए आप लोग का रिजल्ट दिया है, क्या रिजल्ट दिया है, फाइनल मेरिट है। क्या फाइनल मेरिट है तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर देखिए आप लोग जिनका सिलेक्शन हो गया, देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, result for the physical standard test and skill test held on छः फरवरी, यानी पाँच फरवरी को आपका सेकेंड स्टेज का एग्जाम हुआ और नेक्स्ट डेट ही, नेक्स्ट दिन ही आप लोगों का स्किल टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट हो गया है छः फरवरी को। तो देख सकते हैं आप लोग। और इनका देखिए जिनका जो लोग फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट क्वालिफाई हुए हैं, स्किल टेस्ट क्वालिफाई हुए, उन सभी का नाम दिया हुआ है। तो आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना कंपटीशन थोड़ा, बट फॉर्म यहाँ पर एक बार आप, आप लोगों को मैं फिर से दिखा देना चाहता हूँ कि फॉर्म देखिए कितना स्टूडेंट ने भरा, ग्यारह सौ अठहत्तर मात्र पहुँचे एग्जाम देने एक सौ चौहत्तर, और यहाँ पर डायरेक्ट घट कर हो गया चौदह और छः पोस्ट था। तो देखिए यहाँ पर कंपटीशन थोड़ा कम हो गया है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कंपटीशन कम हो गया है।
अब मैं एक बात कहना चाहूँगा, और देखिए आपका रिजल्ट कब आया था। तो अगर NFC अगर आप लोगों का एग्ज़ाम ले रहे हैं आठ जुलाई और नौ जुलाई को, तो आप लोगों का सेकेंड एग्ज़ाम में लगभग चालीस से पैंतालीस दिन तो आपको समय मिलेगा ही, यानी जुलाई। तो आप लोग एग्ज़ाम अगस्त लास्ट नहीं तो सितंबर माह में सेकेंड स्टेज का हो सकता है। और फाइनल रिजल्ट कब आया था? तो छः फरवरी को स्किल टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट हुआ था। और रिजल्ट कब आया फाइनल रिजल्ट दस मार्च के लगभग एक मंथ बाद। तो आप लोगों को जल्द ही हो जाएगा और आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा। तो सिलेक्शन के बाद प्रक्रिया जल्दी जल्दी करेंगे NFC, क्योंकि NFC कोटा साइट में भी काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। आप लोग उसके साइट पर जाइएगा, NFC कोटा ऑफिशियल साइट पर, तो वहाँ पर देखिएगा वहाँ पर काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। ठीक है, तो आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो और वीडियो काम का लगा तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। अगर आप चैनल पर हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और प्रेस कर ले बेल आइकन को, जिससे आगे आने वाले लेटेस्ट वीडियोस के बारे में आपको जानकारी मिलती रहेगी। और जो मैं वीडियो बनाया हूँ NFC previous year question का, मैथमेटिक्स का अलग वीडियो है, साइंस का अलग वीडियो है और General Awareness का अलग वीडियो है। अगर आप लोगों ने वो सब वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप लोग वहाँ से जाकर देख सकते हैं कि PREVIOUS YEAR EXAM में कैसा क्वेश्चन आया और कितना टफ रहा और कितना आसान। ठीक है, तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.